अगला नंबर आपका होगा क्यूंकि आप ये जो छोटी छोटी गलतिया करते हो ना जिसकी वज़े से आपके साथ में स्कैम होने का 99% चांस बढ़ जाता है तो आज की वीडियो में कुछ ऐसे स्टेप्स में बताने वालों जिसको आपको मैंडेटरली फालो करना ही है अगर आप इन सबी स्टेप का घ्यान रखते हो इन सबी चीजों के आपके साथ में life में कभी वी Amazon हो जाए या यहां पर definitely देखने को मिलता है comment section का भी बहुत बहुत पूर यूज इतमाल करना वहां भी बहुत सरे experience है आप लोगों के साथ में कोई scam हुआ नेक्स कमें सरक्षन में जुरू बता देना तो देखो सबसे पहले जब भी आप यह सेल अगर आता है और आपने प्राइज बगरा देखा तो आपको 60% डिस्कॉंट 50% डिस्कॉंट और यह प्राइज बगरा दिखाए जाता है इन सभी ल लेना और यहां पर एक्स्चेंज ऑफर के चक्कर में बिल्कुल भी नहीं पढ़ना दूसरा जब भी आप कोई भी प्रॉड़क्ट या फोन खरीद हो तो उसका सेलर का इनफॉर्मेशन जरूर चेक करने कि होता क्या है जब भी नए प्लाटफॉर्म्स वगरा यहां पे जूट जाते हैं और वोग स्कैम कर लेते हैं और आप फ़स जाते हो इसको चेक करने के लिए प्रॉड़क्ट का सेलर पेज पर जाए और सेलर का रिविजूस देखे अगर इस पडिकुलर प्रॉड़क्ट यह ने किसी और के साथ में स्कैम कराय रहा तो डेफिनिटली आप लोग कुछ ना कुछ रिविजूस मिल जाएगा और वहां से आप सतर्क हो करके उस टेलर का प्रॉड़क्ट आप ना बाइ करके दूसरे किसी सेलर का आप प्रॉड़क्ट बाइ कर सकते हो एमजोन या फ्लिपकार्ट पर क्यूंकि मल्टिपल सेलर को यह लोग करते हैं एक ली एक ही सेलर नहीं रहता है little seller आप अपने प्रॉड़क्स को सेल करते है alag at pricing पर इस लिए आपको कुछ पोन अपको डीपे प्रॉड़क्ट पे same phone आपको देखने को मिल जाएगा नेक्स चीज़ दोस्तों आप कोई भी product खरीदो ना कोई भी नया हो या पुराना हो अगर नया होता है इमीडेटली जैसे launch होता है नहीं खरीदना है थोड़ा सा वेट कर लेना है प्रोड़क्त का रिव्यूस वगरा देख लो user experience देख लो कुछ honest रिव्यूस वगरा देख लो यानि कि एक phone launch होने के बाद में करीबन तीन चार हफ्ते के बाद में आप खरीदो तो आपको best product मिलेगा नेक्स दोस्तों जो भी product आप खरीटे हो उस product का review section comment section customers का photos डेफिनिटली चेक करो बहुत बार यह होता है कि आप photo देख लोगे जैसा smartphone आपको कम प्राइस में मिल रहा है 800 रुपए में 2500 का smart watch मिल रहा है तो आप क्या करोगे उसके reviews में देखो जो original customers ने photos पोस्ट किया उसको बेजो कई बार क्या होता है कि आपको pictures वगरा में bezel less screen दिखाये जाता है बट actual में product लंबे लंबे बड़े बड़े bezels होता है और आपका experience खराब हो जाता है next कोई भी phones वगरा आप जब भी खरीते हो make sure करना जब भी आपके पास delivery है open box delivery को opt करो अगर open box delivery ना हो या फिर हो पे आप box को unbox कर लो अगर delivery boy आपके पास नहीं रुखता है जैसे Amazon पे open box delivery नहीं देते flip card पर आपको देखने को मिल जाता है and वहां पे आप safe रह जाते हो but Amazon पे आपको चीज नहीं दिया दाता है तो आप make sure करना आप जब भी box को open करो camera on कर लो और पहले video के अंदर में दिखा पूरा seal pack है अभी deliver हुआ और camera के सामने पूरी अच्छी तरीके से उस product को open करो और जो सही चीज है वहां पे दिखा दो अगर आपके साथ में fake इटा पत्थर वगरा कुछ भी आ जाता है गलत product आ जाता तो यही video आपकी जान बचाएगा यही video आपको product को replace कराने में मदद कर आएगा अगर आपके पास में कोई भी proof नहीं रहता है तो कल के दिन अगर आपके साथ में scam हो जाता है नहीं यह Amazon flip card company आपकी सुनेगी नहीं आपका पैसा यहां पे return होगा और हजारों लोगों के साथ में यह चीज़ हो चुगा है अगर आपके पास में प्रूफ रहेगा अगर यह brands नहीं मानते हैं तो आप social media पर इस वीडियो को upload करके या फिर हमारे साथ share करके हम लोग इस चीजों के बारे में जब बात करते हैं तो बहुत सब्सक्राइब हो जाता है तो आपको make sure करना video definitely product का बनाना ही बनाना है साथ में दोस्तों आप बोलो कि इतना काम हो गय आपके पास में चाहे iPhone हो या फिर कोई भी brand का phone हो make sure करना पहले तीन दिन आपको हर चीज़ चेक कर लेना charging कैसा speed हो रहा है camera का कैसा काम कर रहा है video सही से ले रहा है किने overheating नहीं तो हो रहा है battery drain तो कहीं जादा नहीं हो रहा है या फिर phone में फाल्तू के application से background application में कुछ भी problem हो रहा है network सही से काम कर रहा है किने साथ में जो आपका phone और जो intact है ना सही से है किने यानि कि जो back case होता है जो proper build quality वगरा उसको सही से check कर लो सारा चीज है बेसिकले आपको चेक कर लेना होता है साथ में sensors वगरा भी चेक कर लो कहीं कहीं cases में क्या होता कि जैसे iPhone के मैमले में आपको दिखने में लगेगा है ने कि iPhone fake है बट आपको एक आईफोन पकड़ा दिया जाता है जिसकी कीमत होता है पांच से 10,000 रुपए बट आपसे 40,000 रुपए लेकर के आपसे वो phone भिकवा लिया जाता है और आप से 50 लिया जाता है आपके आंखंकों के सामने हाथ में ब आप चेक कर सकते हो, तो क्यूंकि 7 दिन का ही आपका रिपलेस्स्मेंट टाइम रहता है, उसी के अंदर में आपको मेक्षिर करना है कि फोन को ठोख वजा करके अच्छी तरीके से चेक कर लें आता है, 10 दिन आपके पास में प discuss als तही से काम कर रहा है कोई दिक्कत नहीं आता रहा buat कंग्राइचुलेशन आपने एक बेस्ट प स्ट परचेस कर लिया और आपके साथ में रहा ह awakening आपको बता दिया आपको क्या लगता है आपको opinion मुझे comment section में जुरू बता देना वीडियो का लाइक कर दो चैनल को subscribe कर दो कोई भी points वागरा missing हो तो वह भी बता देना बांकि Instagram, Telegram पर मुझे follow कर सकते हैं वहाँ पर मैंने group बना है जो भी sales product पर price drop होगा वो मैं post कर दूँगा वहाँ पर कोई सब्सक्राइब जुरू कर लेना वाइस वीडियो को लाइक कर लो यहां तक देख रहा हो सब्सक्राइब करो मोटिवेट करो सपोर्ट करो ताकि इस तरह से informative वीडियो और तगड़े लेवल के वीडियो आप लोगों के लिए रोजाना लेकर आपके हजारों करोड़ों का मैं म करके रख लो एंड चैनल पर देख लो मैं बहुत सारे प्राइस ब्रॉप को आपर्स दे रहा हो जाके देख लें चलो मैं मिल तो आप लोगों से अगले वाली वीडियो में तो पिलें बाबाए